प्रियो, अहाब के मन में एक बुरी इच्छा उत्पन्न हुई। वो क्या थी? परमेश्वर उसे सब कुछ दिया, वो उनका सुख उठा सकता था, लेकिन अहाब का मन एक निर्धन के दाग के बारी पर लग गया। है क्या कोई हमारे बीच? आपको परमेश्वर वस्तु दिया, वाहन दिया, घर दिया, व्यापार दिया, लाभ दिया, बैंक बैलेंस दिया, पत्नी दिया, बच्चे दिया, सब कुछ दिया, फिर भी आपकी बुरी नजर एक निर्धन के ऊपर पड़ने से, एक निर्धन स्त्री पर होने से, पराये व्यक्ति के ऊपर होने से, उसके घर के ऊपर होने से, जमीन के ऊपर, खेत के ऊपर, उसे किसी भी तरह अपना बनाना है, इस तरह बुरी युक्ति करने से क्या होगा आप जानते हैं? उसे मैं विस्तार रूप से बताऊंगा, ध्यान से सुनिए। अहाब की इच्छा क्या थी कि मुझे दाग की बारी चाहिए। किसकी थी वो दाग की बारी? नाबोत नाम के एक आत्मिक व्यक्ति की थी। बुलाकर उससे पूछा, तू अपने दाग की बारी मुझे बेच दे। नाबोत ने कहा, वो मैं नहीं बेचूंगा। क्यों नहीं बेचोगे कहने से नाबोत उसके विषय में कहा, वो क्या है कि वो मेरा कमाया हुआ नहीं है, मेरे पूर्वजों की है, मेरे मेहनत से कमाई हुई नहीं है, मेरे पितरों ने कमाकर उसे मुझे दिया है। प्रिय भाइयों और बहनों सुनिए, आज जो उद्धार का आनंद आपके जीवन में है, आज जो आपके जीवन में परमेश्वर के साथ मेल है, आज जो आपके जीवन में परमेश्वर का दिया हुआ क्षमा है, ये आपका कमाया हुआ नहीं है। तो फिर हमारे प्रिय प्रभु यीशु मसीह क्रूस पर मरकर मेरे और आपके लिए अपना प्राण देकर मुझको और आपको दान में दिया है। इस उद्धार को, इस आनंद को, इस खुशी को, इस पवित्रता को, इस शांति को तुच्छ बातों के लिए, अल्पकाल के पाप भोगों के लिए आप खो देंगे क्या? एक बार सोचिए। तुम्हारी देह परमेश्वर का मंदिर है, इसलिए इस देह को पवित्रता के साथ रक्षा कीजिए, प्रभु ने कहा है। प्रियो, नाबोत कह रहा मैं जान दे दूंगा लेकिन इस दाग की बारी को नहीं खोऊंगा। यह शरीर कहां से आया बताएंगे आप? कहां से आया है? आम के पेड़ से आया है या ताड़ के पेड़ से आया है या समुद्र में से आया है या भूमि में से आया है? बताएंगे आप? ये भूमि में से ही आया है। परमेश्वर मिट्टी को लेकर मनुष्य को रचा और उसके नथनों में जीवन के श्वास को फूका, तब हम जीवित आत्मा बन गए। ये भूमि है, ये भूमि है। इसे यदि कोई मिटा दूंगा कहने से, इसे कोई ले लूंगा कहने से, इसे कोई पाऊंगा कहने से, कृपया इसे मत बेचिए। प्रिय भाइयों और बहनों, इस भूमि की रक्षा कीजिए, इस देह की रक्षा कीजिए। इस शरीर में ही, इस देह में ही परमेश्वर अपना निवास स्थान बनाया है और उसका नाम है हृदय। इस हृदय में परमेश्वर निरंतर निवास करता रहेगा। ये अति पवित्र स्थान है।
अति पवित्र स्थान में परमेश्वर निवास करता है, इसलिए आपका देह परमेश्वर का मंदिर है, इसलिए उसे मत बेचिए। पाप में कामों के लिए उसे बंधक में मत रखिए। बदले में कोई कुछ दूंगा कहा, इसलिए आपकी इच्छा, आपकी मर्जी पूरी हो जाएगी, आवश्यकताएं पूरी हो जाएंगी, इसलिए उसे किसी को मत सौंपिए। नाबोत को देखिए, निश्चित रूप से उसने कह दिया। आकर मांगा किसने था? अधिकारी। कौन सा अधिकारी? एक ऊंचा अधिकारी। ना कहने से क्या होगा? कुछ भी हो सकता है, लेकिन नाबोत, मुझे कुछ भी हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन मैं तो बिकूंगा नहीं। आज इन बातों को सुनने वाले भाई और बहन, आप परीक्षा किए जा रहे हैं क्या? आपके ऊपर जो अधिकारी है और उसके ऊपर जो अधिकारी है, जिसके पास धन है, उसके द्वारा, अपने मालिक के द्वारा आप परीक्षा किए जा रहे हैं क्या? नाबोत आपका आदर्श होना है। नाबोत की बहुत परीक्षा की गई, लेकिन वो बिल्कुल झुका नहीं। तब इजबेल एक निर्णय ली। क्या था वो निर्णय? नाबोत कौन है, उसकी औकात क्या है, उसे मार डालने से पूछने वाला कौन है? ऐसे सोच के साथ दुष्ट इजबेल एक निर्णय में आ गई। क्या है वो निर्णय? दो निकम्मे लोगों को वो तैयार की। वे दोनों मिलकर आए। ये नाबोत परमेश्वर और राजा के विरोध में बात करते हुए हम सुने। उन दिनों में राजा और परमेश्वर के विरोध में बात करने वालों को पथराव करके मारा जाता था। नाबोत को वही दंड मिला। वास्तव में वो विरोध में बात नहीं किया। उसने केवल इतना कहा, मैं अपने पितरों की संपत्ति को क्यों बेचूंगा, नहीं बेचूंगा। परमेश्वर के लिए जलन से वो खड़ा रहा। प्रिय भाइयों और बहनों, इस पाप में संसार में, इस पाप में समाज में खराई से, ईमानदारी से मैं जीऊंगा सोचकर खड़े होने से निश्चय कष्ट आएंगे। मत भूलिए, इस संसार में तुम्हें क्लेश होंगे, फिर भी हिम्मत रखिए, क्योंकि मैंने जगत को जीत लिया है। धर्मी जन के ऊपर बहुत से संकट आते तो हैं, लेकिन उन सब में से परमेश्वर ही उसे छुड़ाता है। बाइबल में परमेश्वर ने कहा है। आप धार्मिकता के साथ जी रहे हैं क्या? खराई के साथ जी रहे हैं क्या? आप ईमानदारी से जी रहे हैं क्या? तो फिर निश्चय कष्ट आपके जीवन में आएंगे, बाइबल बताती है। लेकिन उन सब में से परमेश्वर आपको छुड़ाएगा। इस विषय को मत भूलिए। अगर आपको ना छुड़ाए तो भी आपको अपनी ईमानदारी को बेचने की अनुमति नहीं है। ऐसे आपको रहना है। पवित्र परमेश्वर पिता बहुत ही सीधे और स्पष्ट आप हमसे बात किए, जिसे हमने नहीं कमाया, जिसे हमने मेहनत से नहीं पाया, उसमें से कुछ भी हमें नहीं चाहिए। पराया धन सर्प के समान है। बुरी अभिलाषा दुख का मूल है पिता, इसे हम जानते हैं। उसी समय हम जो कमा रहे हैं, हर एक अधर्म की कमाई को आप देख रहे हैं, वो हमारे लिए श्राप बनेगा। ऐसे जीवन के अधीन होने के पहले ही हम आज ही हम आपसे क्षमा मांग रहे हैं। क्षमा कीजिए पिता। अब से धार्मिकता के साथ, खराई के साथ जीने के लिए हम अपने आप को आपके हाथों में सौंप रहे हैं। अनुग्रह कीजिए यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन।